Hello students, welcome back to online portal of Quality Coaching Classes. Today in this video we will discuss about the industrial sector. Last के वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था agriculture sector at the eve of independence, मतलब कॉलोनियल पीरियड के बाद जो है कैसा हमारा एग्रीकल्चर सेक्टर जो है उसका क्या मतलब सिचुएशन था, क्या कंडीशन था, कैसा अंग्रेज जो है ब्रिटिशर्स उसको छोड़कर गए थे और उसके साथ क्या-क्या किया। आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे Industrial Sector के साथ ब्रिटिशर्स ने क्या-क्या किया। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Industrial Sector के बारे में कि अंग्रेज लोगों ने हमारे Industrial Sector के साथ क्या-क्या किया, ब्रिटिशर्स कैसे उसके साथ डी इंडस्ट्रियलाइजेशन लेके आए, इंडस्ट्रीज को हटाने का काम किया। इससे क्या होगा बच्चों कि जो भी हमारे यहाँ बची कुची इंडस्ट्रीज थी, क्योंकि हमारे यहाँ हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज ही ज़्यादा पाई जाती थी। हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज से आप लोग समझते होंगे जो कि हाथ से बनी हुई चीज़ें, तो उस समय हमारे हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो है इंडिया का प्राइड हुआ करती थी, एक गर्व मतलब होता था इंडिया के लिए, क्योंकि जो भी हाथ से बनी हुई चीज़ें हैं उनकी जो कॉस्ट होती है वो ज़्यादा होती है मशीन के चीज़ों से बनी हुई चीज़ों के कंपैरिजन में। तो decline of handicraft industry is the first point कि अंग्रेजों ने क्या किया कि लोगों को जो है फोर्स करना स्टार्ट किया कि आप एग्रीकल्चर सेक्टर में जाओ, वही आपके लिए प्राइमरी सेक्टर है, आपको इंडस्ट्रीज में काम करने की जरूरत नहीं है। Force the people indulge in agriculture, मतलब लोगों को फोर्स किया कि आप एग्रीकल्चर सेक्टर में काम क्यों करो, क्यों? क्योंकि ऐसा कि यहाँ से जो है वो लोग इंडस्ट्रीज को हटा सके। यहाँ पे एक वर्ड देख रहे होगे आप लोग, टू फोल्ड डी इंडस्ट्रियलाइजेशन। इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब इंडस्ट्रीज लगाना और डी इंडस्ट्रियलाइजेशन मतलब इंडस्ट्रीज को हटाने का काम किया। और इन्होंने जो है ये काम दो फोल्ड्स में किया। फर्स्ट फोल्ड क्या है, convert India into a supplier of raw material. ऐसा क्यों किया कि इंडस्ट्रीज अगर कम रहेंगी तो वो लोग केवल जो रॉ मटेरियल बनाएँगी वही उसको, मतलब केवल रॉ मटेरियल के लिए ही इंडस्ट्रीज की जरूरत है। इंडिया में फिनिश प्रोडक्ट बनाने की इंडस्ट्रीज जो है उन्होंने नहीं डालने दी। क्यों किया ऐसा? ताकि इंडिया को एज अ मार्केट ब्रिटेन जो है यूज कर सके। वो कैसे करेगा? अगर यहाँ पे इंडस्ट्रीज कम होंगी, फिनिश गुड नहीं बनाएँगे, तो जाहिर सी बात है कि इंडिया केवल रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर कहलाएगा। वो केवल कच्चा माल भेजेगा कहाँ? ब्रिटेन, और वहाँ से जो फिनिश गुड बन के आएगा वही इंडिया में वो लोग सेल करते थे।
तो क्या किया, टू फोल्ड में डी इंडस्ट्रियलाइजेशन किया। First point is convert India into supplier of raw materials, you got it. And second is develop India as a market for Britain, कि इंडिया को एज अ मार्केट बना दिया ब्रिटेन के लिए, कि जो भी कच्चा माल इंडिया जो है भेज रही है ब्रिटेन में, उससे वो लोग फिनिश गुड बनाएंगे और फिनिश गुड वो लोग आके सेल इंडिया में ही करेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कोई भी ऐसी इंडस्ट्रीज नहीं थी कि जो फिनिश गुड बनाती थी। आज के समय में जो है मोबाइल भी बन रहा है, व्हीकल भी बन रहा है, लेकिन कॉलोनियल पीरियड के टाइम में ऐसा नहीं था कि हर चीज़ों के लिए हम लोग डिपेंड हो जाते थे। हम लोग डिपेंड नहीं होते, लेकिन ब्रिटिशर्स ऐसा बना दिए थे हम लोगों को कि हम लोग जो है केवल रॉ मटेरियल ही एक्सपोर्ट करेंगे और फिनिश गुड नहीं बना सकते। तो जब as a market for Britain बन जाएंगे तो इस, इससे क्या होगा, Indian Economy को जो है नुकसान पहुंचेगा और ब्रिटेन की इकोनॉमी जो है ग्रो करेगी, क्योंकि फिनिश गुड का कॉस्ट रॉ मटेरियल के कॉस्ट से बहुत ज़्यादा होता है। फॉर एग्जाम्पल मान लो आप लोग यहाँ पे रॉ मटेरियल इंडिया ने भेजा है लकड़ी, है ना, वुड को भेजा है, और वो है लगभग चार सौ रुपये, जो चार सौ रुपये जो है एक हज़ार किलो लकड़ी भेजी। अब वो लोग क्या करेंगे कि उस लकड़ी का फर्नीचर बनाएंगे, ब्रिटेन में बनेगा क्योंकि वहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स ज़्यादा थी। तो वहाँ पे जब वो लोग उस लकड़ी से फर्नीचर तैयार करेंगे तो उससे क्या होगा, जब वो इंडिया में सेल करने आएंगे, मान लो एक हज़ार किलो लकड़ियों में चार बेड जो है तैयार हुआ, अब उस बेड को यहाँ पे आकर वो लोग सेल करते हैं, एक बेड का कॉस्ट है टेन थाउजेंड, तो उनका कितना कॉस्ट आया, मतलब वो लोग कितने में सेल किए, फोर्टी थाउजेंड में सेल किए, इससे कितना मुनाफा हुआ उनको, आप खुद देख लो, चार सौ रुपये में खरीदा और चालीस हजार का मुनाफा लेके गए। ये मुनाफा कौन ले सकता था, इंडिया भी ले सकता था तो, लेकिन इंडिया को क्या बना के रखा है, रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर। इसलिए इंडिया की जो इकोनॉमी है जो वो तहस नहस होती जा रही थी। आपने पढ़ा है अभी मेरे लास्ट वीडियो में कि स्टैग्नेंट इकोनॉमी हो गई थी, रुकी हुई इकोनॉमी या ऐसी इकोनॉमी जिसका कोई भी मतलब ग्रोथ नहीं हो रहा है। तो ब्रिटेन यही चाहता था कि इंडियन की इकोनॉमी जो है वो ग्रो ना करे, इसलिए जो है रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर बना दिया। ये पॉइंट जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। Second point is discriminatory trade policy. Britain ने क्या किया कि ऐसी ट्रेड पॉलिसी बनाई, ट्रेड पॉलिसी यानी व्यापार की ऐसी पॉलिसी बनाई कि इंडिया को किसी भी तरीके से फायदा ना हो। वो कैसे? Unrestricted entry of British good. Britain ने क्या किया कि जो भी ब्रिटिश गुड बन के आ रहा है इंडिया में, उसमें कोई भी रिस्ट्रिक्शंस ना हो, वो ईजिली जो है इंडिया में एंटर कर जाए, कोई भी चेकिंग ना हो या उसमें कोई भी मतलब हैवी ड्यूटी या टैक्स ना लगे, और उसकी एंट्री जो है अनरिस्ट्रिक्टेड हो, बिना रुकी हुई, और ईजिली जो है ब्रिटिश गुड कहाँ आ जाए, इंडिया आ जाए।
Tariff free export of raw materials to Britain. और क्या किया कि जो भी रॉ मटेरियल भेज रहे थे इंडिया से, अब इंडिया रॉ मटेरियल भेज रहा है तो इंडिया टैक्स भी ले सकता है, ओके। लेकिन ब्रिटेन ने क्या किया कि जो एक्सपोर्ट भी हो रहा है उसको टैरिफ फ्री कर दिया, मतलब कोई भी टैक्स जो है इंडिया को नहीं मिल सकता था। Heavy duty on export of Indian handicraft products. जो बची कुची हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज थी जिसको इंडिया जो है उसमें फिनिश गुड बना के जो मतलब भेजता था ब्रिटेन में, उसमें भी क्या किया उन्होंने ब्रिटेन ने कि उसमें हैवी ड्यूटी लगा दी कि इंडिया से जो माल जाएगा उसमें जो है हैवी टैक्स लगेगा उसको बेचने के लिए, कहाँ, ब्रिटेन में। तो हैवी ड्यूटी लगा देगा तो इंडिया की इकोनॉमी कैसे ग्रो करेगी। और जब हैवी ड्यूटी लगा देंगे कि इंडिया में जो माल बना हुआ है, मान लो उसमें 200% टैक्स लगा के जो है ब्रिटेन में सेल कर रहे हैं, तो 200% टैक्स यानी कि मान लो कोई 5000 का तुम सूट है तुम्हारा और वहाँ पे बेच दो तो उसकी कॉस्ट लगभग जो है 200% ज़्यादा की होगी, तो वो सूट ऑटोमेटिकली महंगा हो जाएगा। और उसको वहाँ पे खरीदेगा कौन? वहाँ पे भी तो नॉर्मल लोग होते हैं, मतलब जो रिच नहीं है, जो कि मिडिल क्लास या पुअर फैमिली को बिलोंग करते हैं, तो क्या वो इंडियन हैंडीक्राफ्ट इन प्रोडक्ट्स खरीदेंगे? नहीं खरीद पाएंगे। उन प्रोडक्ट्स को केवल जो है रिच पीपल या रिच सेक्शन ही खरीद पाएगा। तो इससे क्या होता था, हैवी ड्यूटी जो है लगा देने से इंडियन के मतलब प्रोडक्ट्स में वो जो है उसकी सेल जो है कम हो जाती थी ब्रिटेन में। केवल जो रिच क्लास के लोग थे वही हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट्स को खरीदते थे। तो यहाँ पे भी नुकसान किसका हुआ, इंडिया का हुआ ना। वो टैक्स ले सकता है ना ही टैक्स लगा सकता है। और यहाँ पे जो है ब्रिटिश गुड्स जो है ईजिली जो है एंटर कर रहा था कहाँ पे, इंडिया में। तो सारा जो है ब्रिटेन ही संभाले हुआ था कि कैसे भी करके Indian Economy की ग्रोथ को रोक देना है और ब्रिटेन की इकोनॉमी को बढ़ाते रहना है, और वो भी कैसे, इंडिया को ही एज अ मार्केट बना के। Third point is competition from machine made products. तो बच्चों आप लोग जैसा जान रहे हो कि इंडिया में मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज बहुत कम थी, यहाँ पे मशीन मेड इंडस्ट्रीज थी ही नहीं। और ब्रिटेन में क्या है, इंडस्ट्रीज ही इंडस्ट्रीज है, टेक्नोलॉजी ही है और वहाँ पे मशीनों की कोई कमी नहीं है। तो जो यहाँ पे बेडशीट बनने में अगर छः महीने लग रहा है किसी स्लॉट को, वहाँ पे क्या होता था, पाँच दिन में तैयार हो जाता था। तो इससे क्या होगा कि जो कंपटीशन है मशीन मेड प्रोडक्ट से वो हम लोग नहीं कर पा रहे थे, कहीं ना कहीं उसमें पिछड़ जा रहे थे। Products made from machine took less time. That is why due to lack of industries in India, India unable to compete with British products. तो यहाँ पे क्या लिखा है कि जो भी प्रोडक्ट मशीन से बनता है वो कम समय लेता है। इसकी वजह से क्या होता था कि इंडिया में इंडस्ट्रीज़ की कमी थी और मशीन मेड इंडस्ट्रीज़ तो मतलब मतलब थी ही नहीं। India unable to compete with British product. तो इंडिया जो है ब्रिटिश के प्रोडक्ट से कंपटीशन नहीं कर पाता था कि हो जो प्रोडक्ट वो जो तुरंत बना के यहाँ पे बेच के चले जाते थे, यहाँ पे उसको बनने में बहुत समय लगता था क्योंकि यहाँ पे मशीन मेड जो है इंडस्ट्रीज नहीं थी, उसकी बहुत कमी थी। Fourth point is lack of capital good industries. ये भी पॉइंट जो है थर्ड पॉइंट से मैच करता है कि capital good industries means there is no machine made industries in India, कि इंडिया में जो है मशीन मेड इंडस्ट्रीज नहीं थी, इसलिए कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज की यहाँ पे कमी थी। और उससे क्या होता था कि फिनिश प्रोडक्ट जो है इंडिया जिसको तैयार करने में छः महीना लग रहा है, ब्रिटेन ब्रिटेन में वो चीज़ें जो है पाँच या छः दिन में तैयार होके आ जाती थी। तो कितना कम समय में वो लोग काम करके इंडिया में आके सेल कर जाते थे। तो ये था कि जो भी कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज़ है उसकी कमी की भी वजह से इंडिया जो है कहीं ना कहीं ब्रिटेन से पीछे था। Fifth point is change in pattern of demand. तो ब्रिटेन की जो गुड्स यहाँ पे सेल हो रहे थे उससे लोगों के जो है डिमांड्स में भी चेंज देखने को मिल रहा था। पहले के लोग क्या थे कि जो है चीज़ें तभी खरीदते थे जब उन्हें ज़रूरत हो, लेकिन आज के लोग मतलब क्या है कि अगर ब्रिटिश गुड आ रहा है तो वो लोग उसको शौक के लिए खरीदते थे। शौक की वजह से जो है people started to like British goods, लोग जो है ब्रिटिश गुड्स को पसंद करने लगे थे। And buy all this good, और उनके सभी गुड्स को खरीदने के लिए मतलब हमेशा तैयार रहते थे। Not according to their demand but for show off, कि उनका डिमांड नहीं है भले ही, लेकिन शौक के लिए, दिखावे के लिए वो लोग जो है ब्रिटिश गुड्स खरीदते जा रहे थे। तो कहीं ना कहीं आपको क्या दिख रहा है कि डिमांड में भी जो है चेंजेस मिल रहे हैं कि उसका डिमांड तो है नहीं, लेकिन फिर भी उसका सप्लाई हो रहा है क्योंकि लोग उसको खरीद रहे हैं किस चीज़ के लिए, शौक के लिए। Six point is negative effect of railways. Britain की जो सबसे बड़ा मतलब गिफ्ट है इंडिया के लिए वो है आपका रेलवे, जिसको आज भी हम लोग यूज करते हैं। तो लेकिन जिस समय ब्रिटेन रेलवे का ये मतलब रेलवे जो है अथॉरिटी जो है ब्रिटेन के पास थी, उस समय वो इंडिया के लिए रेलवे कोई काम का नहीं था। क्या करते थे ब्रिटेन में, Britain used railways for import and export only for Britain. कि ब्रिटेन क्या करता था कि रेलवे का इस्तेमाल तो करता था किस चीज़ के लिए, केवल इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो ब्रिटेन से इंडिया और इंडिया से ब्रिटेन में हो, जिसमें फायदा किसका हो, ब्रिटेन का हो। They are not allowed India to use railway for export and import. India उस समय जो है कुछ पड़ोसियों से भी जो है व्यापार करता था, जिस पे भी वो लोग ब्रिटेन ने क्या किया था कि बहुत हैवी टैक्स लगा के रखा था। हैवी टैक्स लगाने से क्या होगा कि जिस का, जिस मतलब वो पड़ोसी देश में हम लोग इंडिया का माल भेज रहे हैं, वो अगर टैक्स हैवी लग जाएगा तो वहाँ पे उसका जो है सेल कम होगा। तो ये क्या होता था कि इंडिया को ब्रिटेन ने अलाउ नहीं किया था कि आप भी जो है रेलवे का इस्तेमाल कर सकते हो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट के लिए। तो इंडिया के पास उस समय इतना मतलब फास्ट मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन नहीं था कि जल्दी से माल भेज दिया या जल्दी से इंपोर्ट कर लिया। वो लोग क्या बहुत होगा बैलगाड़ी का यूज़ करेंगे या मतलब जो भी उस समय मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट था उसी का यूज़ करते थे, जिससे बहुत समय लग जाता था और उतने में ब्रिटेन जो है अपना काम कर जाता था। तो रेलवे जो है आज हम लोग के लिए गिफ्ट है, लेकिन उस समय रेलवे का बहुत ज़्यादा नेगेटिव इफेक्ट था, क्योंकि ब्रिटेन जो है रेलवे केवल अपने इस्तेमाल के लिए यूज़ करता है। तो बच्चों आज के इस वीडियो में हम लोगों ने Industrial Sector के बारे में डिस्कस किया कि at the eve of independence industrial sector में क्या-क्या चेंजेस देखने को मिली, कैसे ब्रिटेन ने जो है डी इंडस्ट्रियलाइजेशन को प्रमोट किया, कैसे हमारे यहाँ कैपिटल गुड इंडस्ट्रीज की कमी थी, कैसे यहाँ पे हैंडीक्राफ्ट इंडस्ट्रीज जो है डिक्लाइन हुई, निगेटिव इफेक्ट ऑफ रेलवेज क्या था, ये सारी चीज़ें जो हैं Industrial Sector में हुई। So thanks for watching my full video and please subscribe our channel. Thank you so much.